Hi everyone, welcome back to my channel. सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दें। आज हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत सा thalpos लेकर आए हैं। पिंक और ग्रीन कलर का बहुत प्यारा है, बहुत जल्दी बन जाता है, तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद क्या होगा, आपको नई नई जो हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो मिल पाएंगी, अदरवाइज़ आपको कोई भी वीडियो नहीं मिलेगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमने 3.5 mm का हुक लिया है और पांच चेन बना लेंगे, ठीक है। पांच चेन बनाने के बाद फर्स्ट वाली चेन में डालकर यहाँ पर फर्स्ट वाली चेन में डालेंगे और इसको इस तरीके से स्लिप स्टिच ज्वाइन किया। आप पाँच की जगह छः चेन भी ले सकते हैं। ज्वाइन होने के बाद देखिए अब हम क्या करेंगे, एक चेन लेकर इसको खींचेंगे और इस इसके अंदर हमें एक पफ बनाना है। तो देखिए एक, वापस इसी जगह डालेंगे दो, फिर से डालेंगे तीन और ये लास्ट चार। चार बार में फंदे लेके सारे फंदे हम इस तरीके से निकालेंगे और ये सारे फंदे फिर से निकाल दिए, ठीक है। अब दो चेन लेकर वापस इसी जगह फिर से बनाएंगे। फिर से चार बार धागे लेके फिर से हम इसको इस तरीके से निकाल कर एक दूसरा पफ हमने बना लिया है। अब फिर से दो चेन, तो ये देखिए फिर से दो चेन लेकर फिर से एक पफ बनाना है। तो दो बार धागे हो गए, तीन और ये चार, सारे फंदे हम फिर से इस तरीके से निकाल देंगे और फिर से दो चेन लेकर एक दो, फिर से इसी जगह एक पफ और बनाएंगे। टोटल हमें छः बार पफ बनाना है, ठीक है। चार बार में धागे लेके सारे धागे हम इस तरीके से निकालेंगे, ठीक है। फिर से दो चेन लेकर फिर बनाएंगे। तो टोटल छः बार पफ बनाने के बाद दिखाते हैं आपको। छः बार हमने बना के बीच में लाकर हमने इसको ज्वाइन कर लिया, यहाँ पर लाकर ज्वाइन कर लिया इसको इस तरीके से। अब एक चेन लेके इसको खींच लिया, देखिए एक बार हो गया हमारे पास, ठीक है। दो, तीन और ये चार, सारे फंदे इस तरीके से हम निकालेंगे इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से निकाल के फिर दो चेन लेके वापस इसी जगह देखिए एक, दो, तीन और ये चार, फिर से सारे फंदे हम इस तरीके से निकालेंगे। फिर से दो चेन बनाएंगे, एक दो, अब इसमें भी दो बार पफ बनाएंगे हम। पहले एक बार पफ बनाने के बाद दो चेन ले ली, अब वापस इसी जगह फिर से बना रहे हैं देखिए। तो चार बार में धागा लेकर फिर से निकालेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब फिर से दो चेन लेकर इसके पास वाले में भी दो बार पफ बनाने हैं।
बनाने के बाद दो चेन, एक, दो, वापस इसी जगह फिर से बना रहे हैं। देखिए तो इस रो को हमें ऐसे ही बनाना है, फिर आगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है, ठीक है। तो टोटल बारह पफ हमारे पास बन जाएंगे। तो ये देखिए बारह पफ हमारे पास बन गए हैं। अब हम क्या करेंगे, तो अब हमें जो डिज़ाइन है, देखिए सबसे पहले फंदा खींच लिया, इसमें एक पफ बनाएंगे। एक, दो, दो चेन लेकर वापस इसी जगह फिर से बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। देखिए सारे फंदे निकाल देंगे इस तरीके से। फिर से दो चेन बना के अब बीच में इसमें भी दो बार पफ बनाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार, सारे फंदे एक साथ निकालेंगे इस तरीके से। देखिए फिर से दो चेन लेकर वापस इसी जगह एक बार और बनाएंगे, ठीक है, एक बार और बनाएंगे। इसी तरीके से पूरी रो बनानी, जितनी भी ये डिज़ाइन है सब में हमें दो दो बार बनाना है। तो देखिए हमने सब में दो दो बार बना लिया। अब हम आपको बता दें, अब जितनी भी हमारे पास ये डिज़ाइन है ना, इसके बीच में ही हमें सिर्फ बनाना है, ठीक है। जितनी भी ये डिज़ाइन है सबके बीच में दो दो बार पफ बनाना है। तो कैसे बनाना है अभी हम आगे वीडियो में बता देंगे। सबसे पहले इसको ज्वाइन करेंगे, यहाँ पर डालकर स्लिप स्टिच किया और एक चेन लेकर इसको खींच लिया, ठीक है। एक पफ बनाएंगे, दो चेन लेके वापस इसी जगह फिर से बनाएंगे। एक, दो, तीन और एक चार, सारे फंदे निकालेंगे इस तरीके से, इस तरीके से निकाल के फिर से एक, दो, दो चेन लेकर एक और बढ़ा ली हमने, तीन चेन बना ली, ठीक है। तीन चेन लेकर अब हम यहाँ पर इस वाले डिज़ाइन में दो बार बनाएंगे, ठीक है। इसमें नहीं बनाना है हमें, इसमें बनाना है। पहले एक पफ, दो चेन, एक, दो, वापस इसी जगह एक पफ।
ठीक है, अब हम बीच में एक, दो, तीन तीन चेन लेकर अब फिर से हमें जो डिज़ाइन है ना ये वाली, इसमें ही बनाना है, ठीक है। तो पूरी रो बना ली है हमने, ये देखिए इस तरीके से बन गई है। अब फिर से हमने यहाँ पर ज्वाइन करके उनको खींच लिया है। फिर से एक पफ बनाएंगे। ये देखिए दो चेन लेकर वापस इसी जगह पफ बनाएंगे। और अब हम चेन बनाएंगे तो एक, दो, तीन, चार, चार चेन बना ली। पहले तीन बनाई थी, अब हमने चार चेन बनाई है, ठीक है। अब इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। पफ के बाद दो चेन लेनी है, वापस इसी जगह डालकर फिर से एक पफ बनाना है, ठीक है, इस तरीके से। और फिर से अब चार चेन बनाएंगे हम, एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ बनाएंगे, यहाँ पर फिर से एक, दो, तीन, चार। तो इस रो को ऐसे ही बनाना है, फिर आगे आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है। पूरी रो हमने बना ली है, अब अगली रो स्टार्ट हो गई है। इसमें भी अब हम सेम तरीके से पहले पफ बनाएंगे। ये पहला पफ बनाने के बाद दो चेन, एक, दो, वापस इसी जगह फिर से एक पफ बनाएंगे तो एक, दो, तीन, चार, चार बार में धागा लेके सारे फंदे निकाल देंगे, ठीक है, इस तरीके से। अब दो पफ एक डिज़ाइन बन के एक, दो, तीन, चार, पाँच। अभी पहले हमने तीन चेन ली थी, फिर चार, अब हमने पांच चेन ली हैं, ठीक है। अब इसमें बनाएंगे हम।
सेम तरीके से बनाना है, बस चेन हमारी बढ़ जाएंगी। देखिए अब पांच चेन बना रहे हैं हम, पहले हमने तीन चेन बनाई थी, देखिए फिर चार चार कर दी, अब पाँच हो गई, ठीक है। पूरी रो बनाने के बाद दिखाते हैं। तो हमने पूरी रो बना ली है। अब इसकी अगली रो में यहाँ पर हम चेन और बढ़ा देंगे, छः चेन कर देंगे। फिर आगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है। तो हमने देखिए इतना बना लिया है, ये छः चेन वाला भी हमने बना लिया है। अब हम देखिए तीन चार पाँच छः, छः चेन वाला हमने बना लिया है। अब फिर से यहाँ पर एक पफ बनाएंगे। देखिए एक पफ बनाने के बाद दो चेन लेकर एक दो, वापस इसी जगह एक और बनाएंगे। ये देखिए फिर से दो चेन लेकर अब वापस इसी जगह एक और बनाएंगे। टोटल तीन पफ हमें एक ही डिज़ाइन में बनाना है। तो वापस इसी जगह हमने एक और बना लिया, तो तीन पफ बना लिए, ठीक है। अब बीच में हम एक दो तीन, तीन चेन ले लेंगे, ठीक है। या फिर आपको टाइट लगे तो चार चेन भी ले सकते हैं। हमने चार चेन ले ली हैं। अब यहाँ पर डालकर पहले एक पफ बनाएंगे इस तरीके से, ठीक है। झोल नहीं आनी चाहिए, अगर आपको झोल लग रही है तो आप चार चेन ले लें। तो अब दूसरा पफ हम बना रहे हैं। चार बार में धागा लेकर सारे फंदे इस तरीके से निकाल के दूसरा पफ बना लिया। अब फिर से दो चेन, एक दो और एक तीसरा। तीन पफ के बाद एक दो तीन चार, चार चेन बनानी है, ठीक है। तो इस रो को ऐसे ही बनाएंगे, फिर आगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है। सिंपल है, जब बनाना स्टार्ट करेंगे तब आपके समझ आ जाएगा। एक डिज़ाइन में तीन बार हमें पफ बनाना है, ठीक है। तो अभी दो पफ हो गए, फिर से दो चेन लेकर वापस इसी जगह एक और बना लेंगे, तीन हो जाएंगे। देखिए तीन बना के बीच में हमें चार चेन बनानी है। तो पूरी रो बना के दिखाते हैं। देखिए हमने पूरी रो बना ली है और अब हम क्या करेंगे, फिर से हमने उनको यहाँ पर ज्वाइन कर लिया। अब देखिए यहाँ पर डालकर ज्वाइन कर लिया, इसको खींच लिया। एक दो तीन चार, सारे फंदे एक साथ निकालेंगे। ये देखिए पफ के बाद दो चेन, एक दो, वापस इसी जगह एक और बनाएंगे।
देखिए अब एक दो तीन, तीन चेन लेकर अब यहाँ पर दो बार बनाएंगे। यहाँ पर पहले एक बनाएंगे, फिर दो चेन लेके वापस इसी जगह एक और बनाएंगे, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब फिर से हम एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, ठीक है। तीन चेन बना के अब यहाँ पर पहले एक पफ, दो चेन लेकर एक दो, दो चेन लेके वापस इसी जगह एक पफ, के अब तीन चेन, एक दो तीन, और यहाँ पर पहले एक पफ, दो चेन और एक पफ। तो इस तरीके से पूरी रो हमें बनानी है, ठीक है। बनाने के बाद दिखाते हैं। तो हमने इसी तरीके से पूरी रो बना ली है। अब देखिए फिर से हम यहाँ पर आ गए हैं, तो सबसे पहले एक पफ बनाएंगे। ये देखिए एक पफ बनाने के बाद इस तरीके से अब दो चेन, एक दो, वापस इसी जगह एक पफ बनाएंगे। तो आप जो crochet हो के ना 3.5 एम एम का ले, हो सकता है अगर आपने पतला crochet लिया है तो झोल आए, ठीक है। तो अगर आपके पास पतला crochet है तो आप चेन ज़्यादा कर लें और आपका सेम डिज़ाइन बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए बीच में भी हमें दो बार पफ बनाना है, ठीक है। तो पहले एक पफ बनाएंगे इस तरीके से, अब दो चेन, एक दो, वापस इसी जगह फिर से एक पफ। तो एक बार फंदा निकाला, दो, दो बार निकाल लिया हमने, और तीन और ये चार, चार बार में फंदा लेकर सारे फंदे एक साथ निकाल दिए इस तरीके से। फिर से दो चेन ले ली। तो देखिए अब यहाँ पर भी हमें बनाना है, एक बार पफ, दो चेन, वापस इसी जगह एक पफ।
अब फिर से एक, दो, दो चेन लेकर तीन चेन ले लेंगे, ठीक है। तीन चेन लेकर देखिए यहाँ पर हमने तीन बार ये डिज़ाइन बना लिया, ठीक है। अब तीन चेन लेकर यहाँ पर भी तीन बार डिज़ाइन बनाएंगे, इस रो को ऐसे ही बनाएंगे। हमने पूरी रो बना ली है। अब हम क्या करेंगे, देखिए अब देखिए हम कितने पफ बनाएंगे, एक, एक यहाँ बनेगा, एक यहाँ बनेगा, एक यहाँ बनेगा, एक यहाँ और एक यहाँ। टोटल एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच पफ बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर एक पफ बना लेते हैं। और ये दो चेन लेकर अब यहाँ बनाएंगे। दो चेन लेके यहाँ बनाएंगे तीसरा पफ, लेके चौथा पफ हम बनाएंगे और दो चेन लेके यहाँ पे चौथा पफ, चेन ले ली और ये पांचवा पफ बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर ये हमने पांच पफ बनाए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब एक चेन लेके इसको घुमाएंगे। यहाँ पर पहला पफ बनेगा, दो चेन, एक, दो, यहाँ दूसरा बनेगा, ठीक है। ये दो बना लिए हमने। फिर से दो चेन, यहाँ पर तीसरा बनाएंगे हम, दो चेन और यहाँ पर चौथा बनाएंगे। फिर से एक चेन लेकर इसको घुमाएंगे। अब देखिए फिर अब हमारे पास तीन पफ रह जाएंगे, तो यहाँ पर हम पहला पफ बनाएंगे। देखिए वन, एक पफ हमने कंप्लीट कर लिया। फिर दो चेन लेकर यहाँ पर सेकंड अपना पफ बनाएंगे।
और यहाँ पर थर्ड। तीन पफ हमने बना लिए। अब फिर से एक चेन लेके इसको घुमाएंगे। अब हमारे पास दो पफ रह जाएंगे, फिर एक रह जाएगा। देखिए यहाँ पर छः थे, यहाँ पाँच हो गए, फिर चार, अब तीन, अब दो, फिर एक, ठीक है। तो हमने देखिए इस तरीके से सारे पफ बनाने, उनको हमने कट कर दिया। अब यहाँ पर उनको ज्वाइन करके इसी तरीके से पहले पाँच बनाएंगे, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, इस तरीके से पूरा बना के फिर दिखाते हैं। तो ये देखिए हमने पूरा बना लिया है इस तरीके से, ठीक है। अब हम यहाँ पर ग्रीन कलर के उनको ज्वाइन करके आगे का वर्क स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस तर, इस यहाँ पर हम यहाँ पर ग्रीन कलर के उनको ज्वाइन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम उनको ज्वाइन करके एक पफ बनाएंगे, चार बार में फंदे निकालेंगे, पफ हो गया। अब एक यहाँ बनाएंगे, देखिए एक बार निकाला, दो, तीन और एक चार, चार बार में फंदे निकाल के सारे फंदे हम एक साथ निकालेंगे तो दो पफ हमारे एक साथ बन जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से देखिए, ठीक है, दो पफ बन गए। अब फिर से हम एक चेन लेके इसको खींचेंगे, एक पफ यहाँ बनाएंगे, हो गया, और एक यहाँ बनाएंगे। ये फंदे हम एक साथ इस तरीके से निकाल देंगे। फिर एक चेन लेकर और इसको खींच के एक पफ यहाँ बीच में बनाएंगे, यहाँ यहाँ बनाएंगे, ठीक है। दो पफ एक साथ हमें बनाने हैं। ये फिर इसको खींच लिया, फिर एक पफ यहाँ बनाएंगे, एक बनाएंगे यहाँ पर, को खींच लिया, ठीक है। फिर से देखिए एक पफ हम यहाँ बनाएंगे, यहाँ पर, एक यहाँ बनाएंगे। इसी तरीके से ऊपर तक हम लेकर जाएंगे। ये देखिए, ठीक है, ऊपर तक हम आ गए हैं। अब फिर से देखिए एक पफ हम बनाएंगे यहाँ बीच में, एक बनाएंगे यहाँ पर, ठीक है।
सारे फंदे एक साथ निकाल दिए। अब फिर से एक पफ यहाँ बीच में बनाएंगे, यहाँ पर इसी में इसके अंदर बना लिया, एक हम यहाँ बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। तो इसी तरीके से हमें इसको नीचे तक लाएंगे, फिर नीचे आपको बताएंगे क्या करना है। तो हमने थोड़ी डार्क ग्रीन कलर लगा ली है, लाइट ग्रीन कलर की ऊन थोड़ी सी थी इसलिए वो हटा दी हमने। तो यहाँ पर देखिए अब बनाएंगे और यहाँ बनाएंगे, तीन पफ एक साथ बनाएंगे। पहला पफ हम इसी धागे में बनाएंगे जिसमें बना रहे हैं, इसमें। इसमें बनाएंगे, दूसरा पफ यहाँ बनाएंगे इस तरीके से। अब तीसरा पफ हम इस साइड में, इस वाली, इस कली में ले जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो इस तरीके से तीनों पफ एक साथ बना लिया। तो जब भी हम जोड़ पर आएंगे ना यहाँ पर, तो हमें तीन पफ एक साथ बनाना है। अब देखिए फिर से हम इसी वाले पफ में एक पफ बना रहे हैं, ठीक है, एक यहाँ बनाएंगे। समझा दें, देखिए पूरा हमें इसी तरीके से बनाना है। जब भी हम जोड़ पर आएंगे तो हमें तीन पफ एक साथ बनाने हैं, ठीक है। जैसे अभी हमने बनाया था यहाँ पर, देखिए यहाँ पर जैसे बनाया था एक दो तीन, ऐसा ही हम और सब में बनाएंगे। जब आप लोग बनाना स्टार्ट स्टार्ट करेंगे तब आपके समझ आ जाएगा। पूरा हम ऐसे ही बनाएंगे। बनाने के बाद दिखाते हैं। देखिए हमने पूरा बना लिया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी भी प्रेस करें। हमने अपने चैनल पे बहुत सारी वीडियो अपलोड कर दी हैं तो वो जाके देखें। और मेरे ऑल होम टिप्स पर बहुत सारे sweater मिलेंगे, उसको भी देखें जाके।